आज Samad's Kitchen में बनाते हैं hunza tea, जो कि बहुत हेल्दी होती है। सारे बेनिफिट्स डिस्कस करूंगी इस वीडियो में। तो welcome है आपका Samad's Kitchen में। तो सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। एक टुकड़ा अदरक का, दालचीनी करीब दो ग्राम, चार छोटी इलायची, पुदीने के पत्ते आठ दस और दस बारह तुलसी के पत्ते हैं, थोड़ा गुड़ है। और यहाँ पर चलिए हम चाय को बनाना शुरू करते हैं। तो समझ लीजिए हम चार कप चाय बना रहे हैं, तो चार कप मैं पानी ले लेती हूँ, नॉर्मल चाय वाला कप। तो पानी को हम उबलने के लिए रख देंगे और इसमें डाल देंगे दालचीनी, हरी इलायची और ये हैं हमारे तुलसी के पत्ते, पुदीने के पत्ते और अदरक को ग्रेट करके डालेंगे। तो बहुत सारे लोगों को जो हमारे लैक्टोज़ इंटॉलरेंस होता है, दूध की चाय पीने से प्रॉब्लम होती है, उन लोग के लिए भी ये चाय बहुत अच्छी है और भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट हैं। तो अदरक यहाँ पर कस गई है और अब डाल देंगे गुड़। तो गुड़ अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दें और इस चाय को हम उबालेंगे करीब दस मिनट तक। तो उबाल आने देंगे और यहाँ पर जब तक उबाल आ रहा है, चाय उबल रही है, मैं आपको इसके कुछ बेनिफिट्स बता देती हूँ। जिसमें एक है तो सबसे पहले तो उम्र दराजी की है। hunza valley के लोग इस चाय को पीते हैं और वो उनकी उम्र काफ़ी ज़्यादा होती है, सौ से लेकर एक सौ बीस साल तक की उनकी एवरेज एज होती है। पर इसके साथ साथ चाय के साथ उनकी लाइफस्टाइल भी बहुत हेल्दी होती है। वेट लॉस में भी ये चाय बहुत इफ़ेक्टिव है, immunity Booster है। आजकल के कोरोना पीरियड में जैसे कि फिर से कोरोना एक्टिव हो गया है, तो इस चाय को सुबह शाम पिएँ। स्किन रिंकल फ्री होती है, एंटी एजिंग होती है और डायबिटीज़ और बीपी को भी कंट्रोल में रखती है। तो ये सारे इसके हेल्थ बेनिफिट्स हैं और इसके साथ साथ डाइजेस्टिव भी होती है। और तो यहाँ पर देख रहे हैं चाय बढ़िया सी उबल गई है और सिंपल इंग्रेडिएंट से बनती है। हमारे इंडियन घरों में ये सब चीज़ें होती हैं। दस मिनट हो गया है चाय को उबलते हुए और अब आप देख रहे हैं सारे इंग्रेडिएंट्स का कलर आ चुका है पानी में अच्छी तरह से, काफ़ी फ्लेवरफुल हो गई है। अब गैस को मैंने बंद कर दिया है और अब इसको एक जगह पे बर्तन में हम इसको छान लेंगे और सुबह या शाम खाने के बाद भी आप इसको पी सकते हैं और नींबू डाल करके इसको पियेंगे। तो देखिए अभी कलर थोड़ा डार्क सा है और इसको मैं कप में डालती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ नींबू डाल करके। तो अगर आपको नींबू पसंद है तो ज़रूर ऐड करें। अगर वेट लॉस के लिए आप पी रहे हैं तो इसमें नींबू ज़रूर डालें। तो यहाँ पर कप में मैंने डाल ली है और आधा नींबू डाला है। नींबू डालते ही आप देखेंगे इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा, लाइट कलर का हो जाएगा। तो नींबू इसमें ऑप्शनल है, पर डालेंगे तो अच्छा है क्योंकि immunity बढ़ाएगा और बहुत tasty ये चाय है। सुबह शाम इसको पीजिए और हेल्दी रहिए। देखिए अब मैं कलर देखा आपने कितना लाइट हो गया। आप दूसरे वाले कप में भी डालेंगे और इसका भी कलर चेंज हो जाएगा। नींबू आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर लें। और ये हमारी चाय बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है, hunza tea. I hope कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। Keep watching Samad's Kitchen. Thank you.